हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Maths 1 Algebra का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है पॉलिनॉमियल्स। इसके 5 प्रैक्टिस सेट हमने ऑलरेडी कर लिए हैं। आज हम इसका last practice set, practice set 3.6 शुरू करेंगे। ठीक है, तो आज Lecture 1 में हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, find the factors of the polynomials given below. ये वाला है ना, आपने 8th standard में 6th chapter में किया हुआ था। मैंने आपको बहुत ही डिटेल में सिखाया है प्रोडक्ट और फैक्टर निकालना। आप प्रोडक्ट निकालते थे और मिडिल टर्म को स्प्लिट करते थे। ठीक है, तो ये जो 6 क्वेश्चंस है ना, इसमें हम लोग मिडिल टर्म स्प्लिट करना सीखेंगे। ये हम क्यों सीख रहे हैं? ताकि जब कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस आए ना फैक्टराइज के, वो हम सॉल्व कर पाए। अगर आपको Split the middle term बहुत डिफिकल्ट लगता है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि 8th standard का जो मेरा प्लेलिस्ट है उसमें जाके 6.1 लेक्चर के वीडियोस देख लो। मैंने 3-4 लेक्चर्स में बहुत ही डिटेल में 10-12 सम सॉल्व करवाए हैं, बहुत ही बेसिक से। इसमें भी मैं बेसिक से ही कराऊंगा, लेकिन आपकी और ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाएगी अगर आप वो क्वेश्चंस देखेंगे। तो हमने 8th standard में Practice Set 6.1 में 12 क्वेश्चंस इसके ऊपर सॉल्व किए थे। सेम मेथड यूज करेंगे और ये वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। काफ़ी सिंपल था। अगर आपको थोड़ा भी डाउट आता है 9th वाले क्वेश्चंस में तो आप 8th का ये वाला वीडियो जाके देख सकते हैं, मैंने बहुत ही डिटेल में पढ़ाया हुआ है। चलो अब 9th का देखते हैं। तो 9th का फर्स्ट क्वेश्चन है, find the factors of the polynomials given below. और यहाँ पे दिया है two x square plus x minus one. Factors मतलब फैक्टराइज करना, मतलब ब्रैकेट लाना है। तो इसमें आप ब्रैकेट कैसे लेके आओगे? ऐसे टू इंटू माइनस वन, ये फर्स्ट टर्म और ये लास्ट टर्म का कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई होता है। इसको हमेशा आप लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में रखेंगे, मतलब हाईएस्ट डिग्री, बाद में उसके नीचे वाला, बाद में उसके नीचे वाला। देखो इसका डिग्री 2 है, इसका डिग्री 1 है, इसका डिग्री 0 है, ऐसे ही फॉर्म में लिखना। ठीक है, तो टू इंटू माइनस वन ये हो जाएगा अपना product, two into minus one आ जाएगा माइनस टू, और ये जो बीच में टर्म होता है ना उसका कोएफिशिएंट क्या है, 1, वो है अपना सम। ओके, अब हम लोग को दो नंबर ऐसे फाइंड करने हैं कि वो दो नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू आना चाहिए और उनका सम करेंगे तो प्लस वन आना चाहिए। ठीक है, तो दो नंबर ऐसे ढूंढो जिनको मल्टीप्लाई करके माइनस टू आए। सिर्फ 2 देखो, सिर्फ 2 का बात है, 2 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तभी आएगा ना, और कभी नहीं आता। तो हम लोग 2 इंटू वन करते हैं, हमेशा बड़ा नंबर पहले लिखना, 2 पहले लिखा, 1 बाद में लिखा। अब ये 2 का जो साइन है ना वो यहाँ से आएगा। मिडल टर्म का साइन क्या है, देखो मिडल टर्म का साइन है प्लस, तो इसका साइन आ जाएगा प्लस। फिर इसका साइन कैसे निकालेंगे, ये प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करो, plus into minus will be minus, तो इसका साइन आ जाएगा माइनस। अब देखो चेक करो, plus two into minus one क्या आएगा, plus into minus minus, two into one two, तो प्रोडक्ट तो सही आ रहा है। अभी इनको ऐड करो, plus two minus one add करके आएगा आपको प्लस वन, तो यही है अपना सम, मतलब ये दो नंबर अपने सही है। तो अब क्या करेंगे, ये जो मिडल टर्म है ना यहाँ पे, इसको स्प्लिट करेंगे। ये मिडल टर्म मतलब प्लस वन है, ये प्लस वन को हम लोग लिखेंगे प्लस टू माइनस वन। तो कैसे आएगा देखो, यहाँ पे ये टू एक्स स्क्वायर और ये माइनस वन, ये दोनों सेम रहेंगे। सिर्फ ये वाला जो टर्म है ना बीच में, ये वाला जो टर्म, वो हम लोग स्प्लिट करेंगे प्लस टू माइनस वन में। उसके साथ x था तो उसको हम लोग x के साथ लिखेंगे, तो लिखेंगे plus two x minus one x. देखो यहाँ पे ये प्लस वन एक्स था ना, plus two x minus one x क्या आएगा, प्लस वन एक्स ही आएगा ना। तो ये मिडल टर्म को हम लोग ऐसे स्प्लिट कर रहे हैं। क्यों स्प्लिट कर रहे हैं? इसको फैक्टराइज करने के लिए। ये दो नंबर कहाँ से आए? ये दो नंबर इसी में से प्रोडक्ट और सम लेके हमने निकाले। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में? नेक्स्ट स्टेप में हम लोग ये दो की जोड़ी बनाएंगे एंड फिर ये दो की जोड़ी बनाएंगे। ठीक है, तो देखो क्या कॉमन आता है यहाँ पे, ये दोनों में टू भी है और इसमें एक एक्स है, इसमें भी एक एक्स है, तो टू और एक्स दोनों बाहर आ जाएगा, कॉमन ले लेंगे। जैसे मैंने यहाँ से टू एक्स कॉमन लिया, टू बाहर गया, एक्स बाहर गया, तो एक एक्स बच गया, तो मैंने यहाँ पे एक एक्स लिख लिया, बीच में प्लस साइन है तो मैंने प्लस साइन डाल दिया। यहाँ पे से टू गया और एक्स भी गया है ना, बाहर गया टू एक्स, तो ऐसे मत बोलना जीरो बचा, वन बचा ना, कुछ भी नंबर हो उसको आप मल्टीप्लाइड बाय वन तो लिख ही सकते हो, तो ये दोनों को बाहर निकाला तो वन बचेगा। कभी भी कंफ्यूजन हुआ ना तो ये वेरीफाई करके देखने का, इसको मल्टीप्लाई करो, two x into x two x square, फिर plus two x into one two x. इसको मल्टीप्लाई करके इसके ऊपर वाला स्टेप मिलना ही चाहिए क्योंकि इसी में से ये आप लेके आए। ओके, अब यहाँ पे देख लो, यहाँ दोनों में सिर्फ एक वन ही कॉमन है, तो मैं ये माइनस है ना बाहर, तो यहाँ पे मैं माइनस वन कॉमन ले लेता हूँ। यहाँ से माइनस वन कॉमन लिया तो क्या बचा, एक्स, तो इधर एक्स ले लिया। अब यहाँ पे एक ऐसा नंबर लिखना है कि मल्टीप्लाई करके माइनस वन आना चाहिए। देखो यहाँ पे माइनस वन है, तो यहाँ पे अगर मैं प्लस से मल्टीप्लाई करूंगा तो ही साइन माइनस आएगा, इसलिए साइन तो प्लस आएगा, एंड ध्यान यहाँ पे वन चाहिए तो वन आ जाएगा। देखो यहाँ पे minus one into plus one क्या देगा आपको, माइनस इंटू प्लस आ जाएगा माइनस वन इंटू वन आ जाएगा वन। और ये टर्म और ये टर्म सेम आना चाहिए, दिख रहा है सेम है, इधर भी x प्लस वन, इधर भी x प्लस वन, तो x प्लस वन को बाहर कॉमन ले लो, तो x प्लस वन को बाहर कॉमन लिया तो अंदर क्या बचा, यहाँ से x प्लस वन गया तो टू एक्स बचा, यहाँ से x प्लस वन गया तो माइनस वन बचा। खत्म, आ गया ना ब्रैकेट्स। इसने बोला था फैक्टर्स निकालो, मतलब ब्रैकेट्स लेके आओ, तो ब्रैकेट्स लेके आए हम लोग। देखो ये सेम चीज को हमने ऐसे लिख दिया, आया समझ में? सिंपल है ना। हम लोग प्रोडक्ट निकालेंगे, सम निकालेंगे, वो यूज करके दो फैक्टर्स निकालेंगे जिससे हम लोग मिडल टर्म को स्प्लिट कर देंगे। फिर जैसे ही मिडल टर्म स्प्लिट हुआ, पहले दो टर्म और लास्ट दो टर्म की जोड़ी बना देंगे, कॉमन निकालेंगे और लास्ट में फैक्टर्स आ जाएंगे। ओके, कॉपी कर लो नोटबुक में। सेकेंड क्वेश्चन करते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन में दिया है two m square plus five m minus three. अभी ये पता कैसे चलता है फैक्टर्स निकालने, क्योंकि ये कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्मूले क्या थे फैक्टराइजेशन के? A cube plus b cube अगर आपको दिख गया तो उसका फॉर्मूला आपको पता था। A cube minus b cube दिखा तो भी आप उसको फैक्टर्स में कर सकते थे, ब्रैकेट ले आ सकते थे। A square minus b square दिखा तो भी आप उसका कुछ कर सकते थे। लेकिन ये कोई भी एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं है। ये दिखता है हमको कि मिडिल टर्म को स्प्लिट करने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो प्रोडक्ट क्या आ रहा है, फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट टर्म का कोएफिशिएंट टू इंटू माइनस थ्री आपको मिलेगा। ये प्लस टू है, देखो plus into minus minus two into three आ जाएगा सिक्स, तो आ जाएगा माइनस सिक्स। सम क्या होता है, जो भी मिडिल टर्म है उसका कोएफिशिएंट, मिडिल टर्म ये रहा, उसका कोएफिशिएंट है प्लस फाइव, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे प्लस फाइव। अब आपको सिक्स को माइनस मत देखो, अभी सिक्स को ऐसे स्प्लिट करना है कि मल्टीप्लाई करो तो माइनस सिक्स आए और ऐड करके प्लस फाइव आए। बहुत बच्चों को ऐसा लगता है मुझे डायरेक्टली नंबर्स कैसे मिल जाते हैं। चलो हम लोग देखते हैं कि ये कैसे आता है एग्जैक्टली। सिक्स के फैक्टर्स कैसे निकालेंगे, सिर्फ सिक्स देखो, ठीक है। सिक्स के फैक्टर्स आएंगे टू थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा, ठीक है। तो आप सपोज लेते हैं थ्री इंटू टू, मैंने बोला था बड़ा नंबर पहले लेना, ये रॉन्ग है लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आपको पता कैसे चलेगा रॉन्ग है। ये थ्री और टू लिखा मैंने, प्रोडक्ट तो सिक्स आ सकता है, ये थ्री का साइन कहाँ से आएगा, इधर से, तो थ्री मैंने लिख दिया प्लस, फिर ये प्लस इंटू माइनस कितना हो जाएगा माइनस, ठीक है। लेकिन मल्टीप्लाई करके माइनस सिक्स आ रहा है, सम निकालोगे तो क्या आएगा, देखो प्लस थ्री माइनस टू करके आपको आएगा वन। आपको कितना चाहिए था, आपको चाहिए था प्लस फाइव, तो ये दो नंबर रॉन्ग है। आपको मल्टीप्लाई करके माइनस सिक्स मिल रहा है लेकिन इनको ऐड करके प्लस फाइव नहीं मिल रहा, ठीक है। तो आप बोलेंगे अरे सर प्लस थ्री और इसको प्लस टू कर दो, अरे भाई प्लस थ्री और प्लस टू किया तो इसको मल्टीप्लाई करो क्या आएगा, थ्री टू जार सिक्स, लेकिन प्लस इंटू प्लस प्लस आता है, मुझे माइनस चाहिए, तो सम करेक्ट हो जाएगा लेकिन प्रोडक्ट रॉन्ग हो जाएगा, तो ये चलेगा ही नहीं। दोनों सही आना चाहिए, प्रोडक्ट भी यही आना चाहिए, सम भी यही आना चाहिए, इसलिए थ्री और टू इसके फैक्टर्स नहीं है, तो ये हमको इरेज करना पड़ेगा। अभी मुझे बताओ, कोई भी नंबर को मैं नंबर इंटू वन तो लिख ही सकता हूँ ना, सिक्स का फैक्टर सिक्स खुद भी तो है, तो इसको मैंने सपोज ऐसा लिखा six into one, six into one six होता है ना। अब साइन का खेल देखते हैं, यहाँ पे बीच में प्लस है तो इधर मुझे प्लस मिलेगा, फिर ये प्लस इंटू ये माइनस कितना होता है, प्लस इंटू माइनस माइनस, तो ये माइनस आ जाएगा। मल्टीप्लाई करके क्लियरली देखो माइनस सिक्स मिल रहा है, six into one six plus into minus minus, इन दोनों को ऐड करो, प्लस सिक्स माइनस वन कितना आता है, six minus one plus five ना, खाली फाइव लिखोगे तो भी चलेगा, फाइव आ रहा है, देखो सेम है ना। इसका मतलब ये दोनों नंबर सही है, प्रोडक्ट भी आ रहा है, सम भी आ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये फाइव एम जो है ना उसको बेचारे को प्लस सिक्स माइनस वन करके लिखेंगे, बाकी दोनों टर्म टू एम स्क्वायर और माइनस थ्री सेम रहेंगे। देखो ये टू एम स्क्वायर ऐसे ही लिखेंगे, माइनस थ्री भी ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। लेकिन ये बीच में जो फाइव एम है ना उसको लिखेंगे plus six m minus one m.
ओके, समझा है कहाँ से आया? ये हम लोगों ने इधर से लिया, ये फाइव एम को ही खाली चेंज किया, ये दोनों सेम टू सेम कॉपी हो गए। अब क्या करेंगे, अब दो दो की जोड़ी बनाएंगे, पहले दो एंड लास्ट दो। पहले दो में से क्या कॉमन आएगा, देखो इस सिक्स को मैं लिख सकता हूँ टू इंटू थ्री, तो इसमें टू है, इधर भी टू है, तो टू कॉमन ले सकता हूँ। यहाँ पे एक एम है, यहाँ पे दो एम है, तो यहाँ दो एम में से मैं एक एम बाहर ले सकता हूँ ना, तो एक टू कॉमन आ रहा है और एक एम कॉमन आ रहा है, तो मैंने टू कॉमन लिया और एम कॉमन लिया, तो यहाँ क्या बचेगा, एक टू गया एक एम गया, तो सिर्फ एम बचा, और यहाँ एक टू गया और एक क्या बचा, देखो टू इंटू थ्री लिखा है इसको और एम, एक टू गया और एक एम बचा, सिर्फ थ्री बचा, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया प्लस थ्री। ओके, अब यहाँ पे इधर देखो minus one minus three M, M तो दोनों में कॉमन है नहीं, सिर्फ माइनस वन दिख रहा है कॉमन, तो हम लोग यहाँ पे ले लेंगे माइनस वन। यहाँ से माइनस वन निकाला तो क्या बचा, सिर्फ एम, तो यहाँ पे एम बचा, और यहाँ पे ये थ्री को इंटू वन ले सकता हूँ ना, माइनस वन मैंने अगर निकाल लिया तो बचा क्या, सिर्फ थ्री। अब थ्री का साइन क्या आएगा, देखो बच रहा था माइनस थ्री दिख रहा था, लेकिन वो माइनस नहीं आ सकता, क्योंकि जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूं तो मुझे ये मिलना चाहिए। अब माइनस वन को अगर मैंने माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया तो मुझे प्लस थ्री मिलेगा, प्लस थ्री नहीं है वहाँ पे। माइनस वन को मैं माइनस नहीं और प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो देखो क्या आ जाएगा, minus one into plus three will give you minus three, तो यहाँ पे भी प्लस आना चाहिए। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में देख लो, यहाँ पे भी एम प्लस थ्री, यहाँ पे भी एम प्लस थ्री, दोनों कॉमन, तो यहाँ पे लिख लिया कॉमन। यहाँ पे से एम प्लस थ्री निकाला तो बचा टू एम, यहाँ पे से एम प्लस थ्री निकाला तो बचा माइनस वन। हो गया फैक्टराइज। आया समझ में? इजी है ना? चलो कॉपी कर लो नोटबुक में। नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन दिया है twelve x square plus sixty one x plus seventy seven. बहुत बड़े नंबर्स हैं, फैक्टर्स निकालने में हो सकता है आपको डर लगे, इसलिए हम लोग ये एकदम आराम से करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोडक्ट और सम लिख लेंगे। अब यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट में ट्वेल्व इंटू सेवेंटी सेवन लिखा है, क्योंकि फालतू की मेहनत करके ट्वेल्व इंटू सेवेंटी सेवन का नंबर जो निकालेंगे, आंसर जो आएगा उसको ही आपको स्प्लिट करना है। तो मैं यहाँ पे आपको सिखाऊंगा कि ट्वेल्व इंटू सेवेंटी सेवन को ही कैसे स्प्लिट कर देते हैं। चलो ट्वेल्व का फैक्टराइजेशन चेक करते हैं। ट्वेल्व का फैक्टर्स आप निकालोगे तो आपको आएगा two six are, two three are, three one are, ठीक है। एंड सेवेंटी सेवन का क्या आएगा, सेवेंटी सेवन का आएगा seven eleven are and eleven one are. Seventy seven का ऐसे ही आएगा ना, टू से लेके नेक्स्ट प्राइम नंबर फाइव तक ये किसी में नहीं जाता, डायरेक्टली सेवन में जाता है। तो मैं ट्वेल्व इंटू सेवेंटी सेवन को लिख सकता हूं ट्वेल्व के जगह पे आएगा two into two into three and seventy seven के जगह पे आएगा सेवन इंटू इलेवन। अभी आपको इनमें से दो नंबर बनाने हैं, जोड़ी बना बना के टोटल दो नंबर बनाने हैं ऐसे कि सम आपका आ जाए प्लस सिक्सटी वन। बेस्ट चीज यहाँ पे है कि सब कुछ पॉजिटिव है, देखो सम पॉजिटिव है, प्रोडक्ट पॉजिटिव है, सब कुछ पॉजिटिव है, इसलिए नेगेटिव आने का चांस तो कम है। यहाँ पे कुछ आएगा नहीं ना नेगेटिव, बिकॉज सम भी पॉजिटिव है, प्रोडक्ट भी पॉजिटिव है। तो हम लोग को दो नंबर ढूंढने, साइन का टेंशन है नहीं हमको। टू इंटू टू फोर होता है, ठीक है, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व होता है। ये दो जोड़ी बनाएंगे तो हमको पता है ट्वेल्व और सेवेंटी सेवन आने वाला है। ट्वेल्व प्लस सेवेंटी सेवन करके सिक्सटी वन तो आ नहीं सकता, सेवेंटी सेवन माइनस ट्वेल्व करके सिक्सटी वन नहीं आता, तो ये दोनों नंबर तो है नहीं, तो हमको कुछ और चीज़ों में स्प्लिट करना है। एक काम करते हैं, ये सेवन को थ्री के साथ लेते हैं, तो सेवन को थ्री के साथ लेंगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी वन, ठीक है, ये और ये क्या बचा क्या, two into two four, four into eleven forty four, तो फोर्टी फोर, तो ट्वेंटी वन इंटू फोर्टी फोर करेंगे तो भी यही मिलेगा, ठीक है, क्योंकि उसी में से नंबर चूज किए हैं। लेकिन फोर्टी फोर और ट्वेंटी वन को ऐड करके देखो क्या आता है, four plus one five, four plus two six, sixty five आता है। हमको कितना चाहिए, सिक्सटी वन, मतलब ये जोड़ी सही नहीं है। सेवन को खाली इसके साथ लेंगे तो हमारा काम नहीं होगा, तो ये कैंसिल कर रहा हूं मैं। लेट से मैं सेवन को ये दोनों के साथ ले लेता हूं, ठीक है, तो क्या मिलेगा, सेवन इंटू फोर कितना होता है, ट्वेंटी एट मल्टीप्लाइड बाय क्या बचा, three and eleven, three into eleven कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री। ट्वेंटी एट और थर्टी थ्री आया, ऐड करके देखो, एट प्लस थ्री इलेवन, फिर three plus two five plus one six, sixty one आ गया ना। मतलब ट्वेंटी एट और थर्टी थ्री लेंगे तो मल्टीप्लाई करके तो यही मिलेगा, और ऐड किया तो मुझे क्या मिला देखो, प्लस सिक्सटी वन। मैंने यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई नहीं किया है, बिकॉज मल्टीप्लाई करूंगा ना तो डिफिकल्ट दिखेगा। बताऊं क्या मल्टीप्लाई करके कैसे आएगा, चलो वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे सेवेंटी सेवन इंटू ट्वेल्व किया मैंने तो मुझे क्या मिल रहा है, नाइन ट्वेंटी फोर, प्लस आएगा ना, देखो प्लस इंटू प्लस प्लस होता है, तो मुझे मिलेगा प्लस नाइन ट्वेंटी फोर। अब नाइन ट्वेंटी फोर को दो नंबर्स में स्प्लिट करना है, आपको इतने बड़े टेबल्स तो आते नहीं है, तो नाइन ट्वेंटी फोर को फैक्टराइज करके चेक करना पड़ेगा। तो नाइन ट्वेंटी फोर को फैक्टराइज करते हैं तो आएगा two four ज़ार एट, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू टू ज़ार फोर, टू टू ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, टू वन ज़ार टू, कहाँ जाता है देखो थ्री में जाएगा ना, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, सेवन इलेवन ज़ार और इलेवन वन ज़ार। तो देखो फैक्टर्स क्या है नाइन ट्वेंटी फोर के, two into two into three into seven into eleven. अभी ये नाइन ट्वेंटी फोर के जगह पे ये आ सकता है और इसमें से आपको जोड़ियां बनाकर दो नंबर चाहिए। तो हमने देख लिया था क्या जोड़ी बन रही थी, टू टू ज़ार फोर को सेवन के साथ लेंगे तो मुझे मिलेगा ट्वेंटी एट, ये दोनों और इसको ले लिया, मल्टीप्लाइड बाय थ्री एंड इलेवन का एक जोड़ी बना दिया, थ्री इलेवन ज़ार thirty three, twenty eight into thirty three करेंगे तो आएगा तो नाइन ट्वेंटी फोर ही, बिकॉज ये नंबर से ही लिया है ना। एंड इनको ऐड करके क्या आता है देखो, थर्टी थ्री प्लस ट्वेंटी एट करके आपको आएगा one, three plus two five plus one six, sixty one, यही आएगा देखो इसमें।
तो हम लोगों ने यहाँ पे मल्टीप्लाई करके चेक किया है। मल्टीप्लाई किया तो एक कैलकुलेशन एक्स्ट्रा करना पड़ा, इतना बड़ा फैक्टराइजेशन सॉल्व करना पड़ा। जब मैंने ऐसे किया था, मल्टीप्लाई नहीं किया था, तो देखो इतना ईजिली छोटे छोटे फैक्टराइजेशन करने पड़े थे। तो आपको जो चाहिए वो करो। एंड में 28 इंटू थर्टी थ्री आने वाला है, तो हम लोग यहाँ पे बड़ा नंबर पहले लिखेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 33 इंटू ट्वेंटी एट। क्या चाहिए, मैं ये वाला करूँ कि वो वाला मेथड करूँ? एक काम करता हूँ, ये कैलकुलेशन मैं इरेज कर रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। आपको चाहिए तो स्क्रीनशॉट लेके रख लेना है इसका, और मैं वो वाले मेथड का भी नीचे प्रोडक्ट और सम पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पहले साइन देख लो, इसका साइन मिडल टर्म से आएगा तो आएगा प्लस, फिर प्लस इंटू प्लस आ जाएगा प्लस, तो ये भी प्लस ऐड करके 61 आता है, वो हमने चेक कर लिया था, है ना। ऐसे करोगे प्लस नाइन ट्वेंटी फोर, इसको मल्टीप्लाई करके चेक करोगे तो भी ऐसे ही आता है, वो भी मैंने आपको बता दिया। आपको ये करना है तो ये भी करेक्ट है, ये करना है तो ये भी करेक्ट है, ठीक है। अब मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं, ये ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और सेवेंटी सेवन ऐसे का ऐसा कॉपी हो जाएगा, तो लिख दिया यहाँ पे ट्वेल्व एक्स स्क्वायर और यहाँ पे लिख दिया प्लस सेवेंटी सेवन। सिर्फ ये मिडिल टर्म जो है सिक्सटी वन, उसको क्या लिखेंगे हम लोग, थर्टी थ्री प्लस ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे आ जाएगा plus thirty three x plus twenty eight x. देखो plus thirty three plus twenty eight, इधर एक्स था तो एक्स भी आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ सिक्सटी वन के लिए था ना, यहाँ पे सिक्सटी वन के साथ एक्स है तो थर्टी थ्री और ट्वेंटी एट के साथ भी एक्स आएगा। अब ये दोनों में क्या कॉमन है, ट्वेल्व को आप लिख सकते हो थ्री इंटू फोर और थर्टी थ्री को लिख सकते हो थ्री इंटू इलेवन, ठीक है। इलेवन तो प्राइम नंबर है तो इससे ज़्यादा और सिंप्लीफाई होगा नहीं, तो यहाँ पे से एक थ्री कॉमन आएगा, इधर से भी एक थ्री कॉमन आएगा, तो यहाँ बचेगा फोर और यहाँ बचेगा इलेवन। इधर दो एक्स है, यहाँ पे एक एक्स है, एक एक्स कॉमन ले लो बाहर, तो एक एक्स और एक थ्री बार कॉमन लेंगे तो यहाँ पे एक एक्स गया तो एक एक्स बचेगा, यहाँ पे एक एक्स गया तो बस सिर्फ इलेवन ही बचता है, ठीक है। बीच में प्लस है, बाहर हमने क्या क्या कॉमन लिया था, एक थ्री और एक एक्स, ओके। तो यहाँ पे मैंने क्या कर लिया, मैंने एक थ्री और एक्स को कॉमन ले लिया तो अंदर बचा फोर एक्स, बीच में प्लस है तो प्लस ले लिया। यहाँ पे हीरो बन के ऐसे मत लेना, अरे एक थ्री ले लिया एक एक्स ले लिया, थ्री बचा, ये थर्टी थ्री है, थ्री और थ्री अलग नहीं कर सकते। थर्टी थ्री को हमने थ्री इंटू इलेवन लिखा था, उसमें से एक थ्री गया और एक्स गया तो बचा सिर्फ इलेवन। हमेशा रीचेक करना अगर कंफ्यूजन है तो। इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आना चाहिए, three into four twelve, x into x x square, three into eleven thirty three और साथ में एक्स है तो इधर भी एक्स, ओके। अब ये चेक करते हैं, सेवेंटी सेवन का तो हमको पता है सिर्फ सेवन इंटू इलेवन हो सकता है, तो ट्वेंटी एट में भी सेवन लेके आओ ज़बरदस्ती, सेवन इंटू फोर हो सकता है, राइट। तो सेवन कॉमन दोनों जगह, एक्स तो एक ही है तो वो कॉमन आएगा नहीं, तो सेवन बाहर ले लो, यहाँ क्या बचेगा फोर एक्स और यहाँ बचेगा इलेवन।
तो यहाँ पे मैंने सेवन कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा फोर एक्स प्लस इलेवन। देखो मल्टीप्लाई करके सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट और साथ में एक्स है तो x, seven eleven ज़ार सेवेंटी सेवन। सेम आना चाहिए, आएगा ही बिकॉज यही नंबर से ये लेके आए हो आप। अब देखो दोनों जगह फोर एक्स प्लस इलेवन है तो मैं फोर एक्स प्लस इलेवन बाहर कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो क्या बचा, यहाँ से four x plus eleven common लिया तो सिर्फ बचा थ्री एक्स, यहाँ से four x plus eleven common लिया तो बचा प्लस सेवन। हो गया फैक्टराइज। यही करना था ना, ऐसे दिया हुआ था हमने उसको ऐसे बना दिया। फैक्टराइजेशन मतलब ब्रैकेट्स लेके आने का, इसमें ब्रैकेट नहीं था, देखो हमने ब्रैकेट ले आए इसमें। ओके, समझा ना, ये दोनों सेम चीज़ है, मैंने आपको दोनों मेथड से सिखाया। आपको ये करना है तो ये भी करो, इसमें कम कैलकुलेशन है, इसमें थोड़े ज़्यादा कैलकुलेशन है, लेकिन बचपन से हम लोग यही मेथड यूज़ कर रहे थे। यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई करके आंसर निकालते थे, इसमें मैंने नहीं निकाला है। वीडियो पॉज कर लो और ये क्वेश्चन नोटबुक में कॉपी करो। इसका रफ वर्क जो मैंने सिखाया था वो भी आप स्क्रीनशॉट लेके वीडियो पॉज करके कॉपी कर सकते हो। ये 924 का रफ वर्क तो देखो ऐसा था, 924 को फैक्टराइज किया था, फिर वो फैक्टर्स में से जोड़ी बनाई थी, ठीक है। आ गया समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। फोर्थ वाले में दिया है three y square minus two y minus one. अब ये क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करना है। प्रोडक्ट क्या आएगा यहाँ पे, प्रोडक्ट आएगा ये plus three into minus one minus three, और बीच में सम क्या है, सम है माइनस टू। वो यूज करके फैक्टर्स निकालो और इसको सॉल्व करो जल्दी से। कर दो वीडियो पॉज। ऐसे आया होगा सोल्यूशन। प्रोडक्ट देखो plus three into minus one minus three, sum मतलब मिडल टर्म का coefficient which is minus two. इसको स्प्लिट करना है, सिर्फ थ्री देखो, थ्री इंटू वन आ जाएगा थ्री का, प्राइम नंबर है ना, इसका साइन आपको मिडल टर्म से मिलेगा, माइनस माइनस इंटू माइनस आपको मिल जाएगा प्लस। चेक कर लो, माइनस थ्री को प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, माइनस थ्री प्लस वन करेंगे आप तो आपको आएगा माइनस टू जो यहाँ पे है, मतलब फैक्टर्स तो सही है। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में थ्री वाई स्क्वायर ऐसे ही कॉपी, माइनस वन ऐसे ही कॉपी, सिर्फ ये बीच का माइनस टू वाई है उसको कैसे लिखा, minus three y plus one y. Okay, next step में हम लोग ये दो नंबर्स की जोड़ी बना देंगे, पहले दो एंड लास्ट दो। इसमें देखो थ्री वाई थ्री वाई दोनों में है तो इधर से थ्री वाई कॉमन ले लिया तो बचा क्या, एक थ्री गया एक वाई गया तो सिर्फ वाई बचा, ठीक है। फिर यहाँ से थ्री और वाई कॉमन ले लिया तो सिर्फ वन बचा, ठीक है, बीच में माइनस था तो माइनस। यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं है वन छोड़ के, तो वन को बाहर कॉमन ले लिया, यहाँ से वन निकाला तो वाई बचा, यहाँ से वन निकाला तो वन को वन इंटू वन लिख सकते हैं ना, तो एक वन तो बच जाएगा, तो यहाँ पे भी माइनस वन बचा। मल्टीप्लाई करके चेक करो सेम आता है क्या, one into y one y plus one into minus one minus one आ रहा है। ये दोनों जगह हमेशा सेम नंबर आना चाहिए, तो यहाँ पे y माइनस वन, यहाँ पे भी y माइनस वन, तो उसको बाहर कॉमन ले लिया। जब यहाँ से y माइनस वन कॉमन लिया तो बचा थ्री वाई, जब यहाँ से y माइनस कॉमन लिया तो प्लस वन बचा।
ओके, आया खुद से? अगर खुद से आया तो कमेंट्स में बताओ कि फर्स्ट का fourth question I solve it on my own और मुझे सही आंसर आया। सही आंसर नहीं आया तो चेक करो कहाँ पे मिस्टेक किया। फैक्टर्स में ट्राई करो कि मिस्टेक ना हो। ये वाले पार्ट के बाद यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन में एक दो बार मिस्टेक होगा, लेकिन वो भी छह सात सम खुद से करोगे तो नहीं होना चाहिए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन दिया है root three x square plus four x plus root three. Root देख के डरना नहीं है, जो हम लोग ने पहले सीखा था सेम हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। प्रोडक्ट क्या होगा? फर्स्ट टर्म का कोएफिशिएंट और लास्ट टर्म का कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई होगा root three into root three. Root three into root three क्या होता है? Root three into root three होता है root three square. Same number दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है ना, और स्क्वायर के साथ छतरी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा सिर्फ थ्री। तो root three into root three का आंसर है थ्री। सर्ड्स में सीखा था ना हमने, तो ये यहाँ पे आ जाएगा थ्री। साइन क्या आएगा यहाँ पे? प्लस, प्लस इंटू प्लस होता है प्लस। मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट क्या है? प्लस फोर, तो वो अपना सम हो जाएगा। थ्री को ऐसे दो नंबर्स में स्प्लिट करो कि मल्टीप्लाई करके थ्री आना चाहिए। थ्री इंटू वन ही है ना, सिर्फ प्राइम नंबर है थ्री, इसलिए तो थ्री इंटू वन। पहले नंबर का साइन यहाँ से आएगा प्लस, और ये प्लस इंटू प्लस करके इसका साइन मिलेगा। प्लस इंटू प्लस कितना होता है? प्लस, तो इधर भी आ जाएगा प्लस। ऐड करके देखो इन दोनों को, प्लस थ्री प्लस वन आ जाएगा प्लस फोर, वही है अपना सम। मतलब ये दोनों फैक्टर्स करेक्ट है। तो हम लोग जब इसको कॉपी करेंगे तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म ऐसे कैसा कॉपी होगा, मिडिल टर्म स्प्लिट होगा ये दोनों नंबर्स के हिसाब से। तो यहाँ पे देखो मैंने सेम कॉपी कर लिया, सिर्फ ये प्लस फोर एक्स को लिखूंगा plus three x plus one x, ऐसे आ जाएगा। ये प्लस थ्री प्लस वन देखो ऐड करके प्लस फोर एक्स आ रहा है, जादू से नहीं आ रहा है। ये प्लस थ्री प्लस वन आप ये नंबर देख के ही लाए थे ना, ये नंबर दिख रहा है यहाँ से आया था, तो ये प्लस फोर ही आएगा। ये दोनों को ऐसे लिखेंगे। तो अब कॉमन लेना है, अब कॉमन लेने में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। मैं इसमें एक एक्स्ट्रा स्टेप कर रहा हूँ क्योंकि जब आप ये दोनों में देखेंगे ना तो आपको कॉमन दिख नहीं रहा, सिर्फ एक एक्स कॉमन दिख रहा है। अंदर बचेगा रूट थ्री एक्स और यहाँ पे आपका बचेगा थ्री, लेकिन ये सही नहीं होगा। और कुछ बहुत ही ज़्यादा बुद्धिशाली लोग क्या करेंगे, बोलेंगे अरे सर थ्री कॉमन लेते हैं ना, इधर से थ्री कॉमन लिया तो इधर खाली छतरी बचेगा और छतरी के साथ एक्स स्क्वायर लिख देंगे, और यहाँ से थ्री कॉमन लिया तो एक्स बचेंगे। देखो ये जो घर पे मैथ्स करते हो ना उसमें ये कर सकते हो, लेकिन असली मैथमेटिक्स में ये अलाउड नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि छतरी के बाहर आप सीधा नंबर निकाल लो, ठीक है। तो ये मिस्टेक मत करना। बट ये थ्री हमने देखा था ना, कैसे आया था ये three, root three into root three. तो अगर मैं root three into root three को थ्री लिख सकता हूँ तो थ्री को भी तो root three into root three लिख सकता हूँ। तो इसमें मैं एक एक्स्ट्रा स्टेप कर रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ, ये पूरा सेम टू सेम कॉपी करूंगा नीचे। तो यहाँ पे मैंने पूरा सेम कॉपी कर लिया, लेकिन सिर्फ ये थ्री एक्स छोड़ दिया। ये थ्री एक्स का एक्स तो ऐसे ही आएगा, ये जो थ्री है उसको क्या लिखेंगे, root three into root three. Okay, ऐसे लिख देंगे इसको, root three into root three three होता है। अब देखो यहाँ पे एक रूट थ्री, यहाँ पे एक रूट थ्री, जब इन दोनों की जोड़ी बनाएंगे, दो दो की जोड़ी बनाएंगे ना, ये रूल कभी चेंज नहीं होगा। तो क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे एक रूट थ्री, यहाँ पे एक रूट थ्री, यहाँ पे दो एक्स है तो उसका एक एक्स ले लेंगे, यहाँ पे एक एक्स, दिख रहा है रूट थ्री और एक्स दोनों में है, तो यहाँ पे मैंने ले लिया रूट थ्री एंड एक्स। क्या बचा, एक रूट थ्री गया, एक एक्स गया, तो एक एक्स बच गया, प्लस है बीच में, यहाँ पे से एक रूट थ्री गया, एक एक्स गया, बचा सिर्फ रूट थ्री। ये जब मैं गया बोलता हूं ना तो कॉमन लिया है ना रूट थ्री एक्स, ये दोनों में से रूट थ्री एक्स यहाँ पे कॉमन लिया, तो रूट थ्री और एक्स कॉमन ले लिया तो बचा सिर्फ रूट थ्री। अब यहाँ पे देखो कुछ कॉमन नहीं है, सिर्फ वन कॉमन है, तो वन ले लिया कॉमन, अंदर यहाँ बचा एक्स और यहाँ बचेगा रूट थ्री। यहाँ रूट थ्री कैसे बचा, रूट थ्री को रूट थ्री इंटू वन तो लिख ही सकते हो ना, और वन को कॉमन ले लिया। ओके, अब देखो यहाँ पे एक्स प्लस रूट थ्री, यहाँ पे भी एक्स प्लस रूट थ्री, तो एक्स प्लस रूट थ्री को कॉमन ले लिया। जब यहाँ से एक्स प्लस रूट थ्री को ले जाओगे तो बचेगा रूट थ्री एक्स, जब यहाँ से एक्स प्लस रूट थ्री को ले जाओगे तो बचेगा प्लस वन। तो ये आ गया आपका फाइनल आंसर। आया समझ में? अच्छा था ना ये क्वेश्चन, रूट था इसलिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ा। ये मैंने एक्स्ट्रा स्टेप किया, नहीं तो हर बार हम लोग डायरेक्ट करते थे ना, नॉर्मल नंबर्स थे तो। यहाँ पे ट्वेल्व होता था तो मैं इमेजिन करवा लेता था कि थ्री इंटू फोर है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ थ्री को root three into root three आप इमेजिन नहीं कर पाओगे, इसलिए एक एक्स्ट्रा स्टेप ये लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। चलो कर लो वीडियो पॉज और ये कॉपी करो नोटबुक में, दो तीन बार सॉल्व करना है सेम क्वेश्चन आपको, ताकि रूट से जो आपको डर लग रहा है वो नहीं लगे। नेक्स्ट करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन में। अभी रूट से हम लोग डरे नहीं तो उसने यहाँ पे फ्रैक्शन दे दिया, फ्रैक्शन से भी हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसका कोएफिशिएंट है हाफ और इसका लास्ट वाले का है फोर, तो हम लोग चेक करो हाफ और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे, क्या मिलेगा, टू टू ज़ार, क्या मिल गया, वन इंटू टू आ गया टू। तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलता है टू प्रोडक्ट, ठीक है। साइन क्या आएगा, हाफ का साइन प्लस, इधर भी plus, plus into plus plus. Sum क्या होता है, सम मिडल टर्म का कोएफिशिएंट माइनस थ्री दिख रहा है यहाँ पे, तो सम आ जाएगा माइनस थ्री। अब आपको टू को ऐसे स्प्लिट करना है कि उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस टू आना चाहिए, ऐड करेंगे तो माइनस थ्री आना चाहिए। तो टू तो प्राइम नंबर है, एक ही पॉसिबिलिटी है टू इंटू वन। इसका साइन कहाँ से आएगा, इसका साइन ये मिडिल टर्म से आएगा, क्या है माइनस, तो इधर ले लेंगे माइनस, फिर इसका साइन माइनस इंटू प्लस आ जाएगा माइनस।
देखो इस दोनों को मल्टीप्लाई करो, minus two into minus one, minus into minus आ जाएगा प्लस, टू इंटू वन आ जाएगा टू, और ऐड करो minus two minus one, add करके आया माइनस थ्री जो यहाँ पे है। ठीक है, तो हमारा सही है फैक्टर्स। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग नेक्स्ट स्टेप में ये हाफ एक्स स्क्वायर ऐसे ही कॉपी करेंगे, प्लस फोर ऐसे ही कॉपी करेंगे। ये जो बीच में माइनस थ्री एक्स है ना, उसको हम लोग कैसे लिखेंगे, माइनस थ्री एक्स को हम लोग लिखेंगे minus two x minus one x. Same चीज जो अब तक करते आ रहे थे। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे ना, मैंने बताया था जब कॉमन लेंगे तो आपको सेम दिखना चाहिए नंबर। यहाँ पे आपको अगर माइनस वन को कॉमन लेना है तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस फोर आ जाएगा ना, क्योंकि minus one into minus four होता है plus four, minus one x तो आएगा इस दोनों को मल्टीप्लाई करके। तो हमको ट्राई करना है कि यहाँ पे भी एक्स माइनस फोर आए, फ्रैक्शन है इसलिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। ठीक है, लेट्स से यहाँ पे आप एक्स तो कॉमन इजीली ले सकते हो। अगर आपने एक्स कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा हाफ और एक एक्स, और यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा माइनस टू। हमको वैसा नहीं चाहिए। एक काम करते हैं, आप हाफ कॉमन ले लो बाहर। अगर आपने हाफ और एक्स कॉमन ले लिया तो जब ये टर्म यहाँ पे लिखोगे, हाफ गया और एक एक्स गया तो एक एक्स बचेगा। अब यहाँ पे से एक्स गया तो एक्स तो गया, अब ये माइनस टू की जगह पे क्या है, आपको यहाँ पे एक ऐसा नंबर चाहिए जब आप उसको हाफ से मल्टीप्लाई करो तो आंसर टू आना चाहिए। हाफ को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर टू आता है, हाफ को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आता है ना, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा फोर। साइन क्या आएगा, मुझे यहाँ पे माइनस चाहिए ना, तो इधर भी माइनस आएगा। देख लो एक बार, हाफ एक्स को माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया तो मुझे माइनस टू एक्स मिलना चाहिए। हाफ एक्स को माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, टू वन ज़ार टू टू ज़ार, ये एक्स और ये माइनस टू दोनों एक दूसरे से मल्टीप्लाई होंगे और मिलेगा माइनस टू एक्स जो यहाँ पे था। आया समझ में? और यहाँ पे और यहाँ पे तो सेम नंबर चाहिए ही। ओके, तो ये सब रफ वर्क है बच्चों, ये जो मैंने किया है साइड में वो पूरा रफ वर्क है, आपको करके बताने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको समझाने के लिए करा है। लेकिन ये आप क्वेश्चन में लिखना, ये दिखाना है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे x माइनस फोर, यहाँ पे भी x माइनस फोर, तो अपन x माइनस फोर कॉमन ले लेते हैं। जब इधर से x माइनस फोर कॉमन गया तो बचा हाफ एक्स, तो यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे हाफ एक्स। जब यहाँ से आपने x माइनस फोर कॉमन लिया तो बचा माइनस वन, तो यहाँ आ जाएगा माइनस वन। हो गया फैक्टराइजेशन।
है ना इजी? देखकर बहुत डिफिकल्ट लगता है, लेकिन रफ वर्क में अगर आप ऐसे कैलकुलेशंस कर लो ना तो उतना डिफिकल्ट नहीं है। ठीक है, वीडियो पॉज करो और ये क्वेश्चन कम से कम तीन चार बार प्रैक्टिस करना, क्योंकि इसमें मिस्टेक होने का बहुत चांसेस है। फ्रैक्शन आता है ना तो वैसे ही बच्चों को प्रॉब्लम होता है, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं किया होता ना फ्रैक्शन पहले से, किसको भी अच्छा नहीं लगता फ्रैक्शन, पता नहीं क्यों, बट प्रैक्टिस करोगे तो ये भी ईजी लगेगा। ओके, तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज Practice Set 3.6 के Lecture 1 में मैंने आप लोगों को फर्स्ट क्वेश्चन कराया एंड फर्स्ट का first, second, third, fourth, fifth, sixth कराया। सिक्स्थ क्वेश्चन थोड़ा अच्छा था, थर्ड क्वेश्चन भी बड़े बड़े नंबर से इसलिए बहुत सही था, और ये फिफ्थ क्वेश्चन इसमें भी रूट आ गया था ना। बाकी सारे क्वेश्चन जो थे वो एट्थ स्टैंडर्ड लेवल के थे। नाइन्थ स्टैंडर्ड में आए हो तो कुछ तो थोड़ा अच्छा देंगे ना, ट्रिकी बनाएंगे वो लोग, सेम टू सेम बनाना है तो एट्थ में ही दे देते, नाइन्थ में क्यों देंगे। इसलिए ये जो क्वेश्चंस आप कर रहे हो ना ये नाइन्थ स्टैंडर्ड लेवल है, थोड़े ट्रिकी लगेंगे लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो आ जाएगा। ओके, तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो थम्स अप दे दो, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि हम लोग ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल्ड सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। अगर आपको बाकी चैप्टर्स के सोल्यूशन देखने हैं या बाकी प्रैक्टिस सेट जो ये चैप्टर के हैं उसके सोल्यूशन देखने हैं तो राइट साइड में जब वीडियो खत्म होगा ना तो एक बॉक्स आएगा यहाँ पे, वो बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट मिलेगा जिसमें आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड के सारे प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.